हेलो स्टूडेंट्स, आज 7 दिसंबर 2018 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी विडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के करंट अफेयर का पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे वे सभी हम लोग डिस्कस करेंगे। विडियो देखने के बाद पसंद आएगा तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, न्यू इंडिया एश्योरेंस के नए चेयरमैन और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? इसके नए चेयरमैन और प्रबंध निदेशक बने हैं Atul Sahai. Option A right answer है। अतुल सहाय को पाँच वर्ष के लिए नियुक्त किया गया है। जी श्रीनिवासन के रिटायर होने के बाद जुलाई 2018 से ही यह पद खाली था। अब जाके नए चेयरमैन और एमडी बन गए हैं अतुल सहाय। केंद्रीय कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में यह नियुक्ति की है। एनआईए जो है यानी न्यू इंडिया एश्योरेंस, यह एक प्राइवेट सेक्टर की इंश्योरेंस कंपनी है। इसकी स्थापना 1919 में की गई थी। राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन हुआ था 1973 में। हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके संस्थापक कौन थे? दोराबजी टाटा इसके संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन है, 5 दिसंबर को किसने गवाह संरक्षण योजना 2018 मसौदे को मंजूरी दे दी है? सुप्रीम कोर्ट ने। Option B right answer. इसका उद्देश्य क्या है? गवाह संरक्षण योजना का उद्देश्य क्या है? गवाहों और उनके परिवार के सदस्यों को उनके जीवन और प्रतिष्ठा के खिलाफ किसी भी खतरे से बचाना इसका मुख्य उद्देश्य है। यही है योजना। ठीक है, अब यहाँ से दो चीज़ें ध्यान में रखिएगा। यह योजना अनुच्छेद 141 और अनुच्छेद 142 के तहत एक कानून होगा, तो अनुच्छेद का नाम याद रखिए। और सभी राज्यों को लागू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इसे आदेश भी दे दिया है। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का बात चल गया, इसके बारे में जानिए। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। सुप्रीम कोर्ट को हिंदी में उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय बोलते हैं। बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं उच्च न्यायालय में और उच्चतम न्यायालय में। तो उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट को कहा जाता है और उच्च न्यायालय हाई कोर्ट को कहा जाता है। इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 को की गई थी। प्रेजेंट टाइम में इसके सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई हैं, जो कि छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। इसके पहले पैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे दीपक मिश्रा। वे 2 अक्टूबर को रिटायर हो गए और 3 अक्टूबर को शपथ लिया रंजन गोगोई ने। भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है इसका मोट्टो क्या है? यतो धर्मस्ततो जयः इसका मोटो है।
सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश कितने हो सकते हैं? 30 न्यायाधीश हो सकते हैं मैक्सिमम और एक मुख्य न्यायाधीश। लेकिन प्रेजेंट टाइम में सुप्रीम कोर्ट में 27 न्यायाधीश हैं और एक मुख्य न्यायाधीश हैं, यानी टोटल 28। अगला क्वेश्चन है, 5 दिसंबर को 2017 के लिए दक्षिण साहित्य अकादमी के भाषा सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, जी वेंकट सुब्बैया को सम्मानित किया गया है। ध्यान रखिए, दक्षिणी साहित्य के लिए तो अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग लोगों को दिया गया है। तो दक्षिणी साहित्य अकादमी के लिए भाषा सम्मान दिया गया है जे वें-, जी वेंकट सुब्बैया को। बात करें उत्तर क्षेत्र के लिए भाषा सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? योगेंद्र नाथ शर्मा को। बात करें पूर्वी क्षेत्र के लिए किसे दिया गया है? गगेंद्र नाथ दास को। इन सभी को नोट कर लीजिए। और पश्चिमी क्षेत्र के लिए भाषा सम्मान से पुरस्कृत किया गया है शैलजा बापट को। लेकिन इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी राइट आंसर था, ठीक है। इन्हें यह पुरस्कार प्राचीन और मध्ययुगीन साहित्य के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान देने के लिए दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल योजना लागू करने की घोषणा की है? आरबीआई ने लागू करने की घोषणा की है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। और यह डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल योजना 2019 से लागू हो जाएगी। आरबीआई जो है भारत का केंद्रीय बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। यह योजना जनवरी 2019 के अंत में अधिसूचित की जाएगी। इसका उद्देश्य है डिजिटल लेन देन से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों, शिकायतों का समाधान करने के लिए एक अलग तंत्र यानी निकाय या संस्था स्थापित करना। अब हम जानेंगे आरबीआई के बारे में। आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। राष्ट्रीयकरण हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। प्रेजेंट टाइम में इसके गवर्नर हैं उर्जित पटेल। अब यहाँ पे एक चीज़ और नोट करिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो होता है उसके आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं कितने? 21 होते हैं। और उप गवर्नर कितने होते हैं यानी डिप्टी गवर्नर 4 होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। तो गवर्नर हैं उर्जित पटेल और 4 उप गवर्नर भी हैं जिनका नाम लिख दिया हूं, आप देख सकते हैं, M K Jain, B P Kanungo, Viral V Acharya तथा एन एस विश्वनाथन। अगला क्वेश्चन है, 7 दिसंबर से कहां पर वार्षिक स्टार्टअप इंडिया वेंचर कैपिटल सम्मेलन 2018 का आयोजन किया जाएगा? गोवा में इसका आयोजन किया जाएगा, आज ही से शुरू हो रहा है। Option A right answer. इसका उद्देश्य क्या है? दुनिया भर से निवेश प्राप्त करने के लिए भारतीय स्टार्टअप अवसरों का प्रदर्शन करना। और इसका आयोजन जो कर रहा है वाणिज्य उद्योग मंत्रालय तथा गोवा सरकार। प्रेजेंट टाइम में वाणिज्य उद्योग मंत्री कौन है? सुरेश प्रभु हैं।
गोवा आंसर है इसका। अब चलिए गोवा के बारे में जानेंगे। सबसे पहले ये जानिए, ये जो सम्मेलन हो रहा है इसका थीम भी है, यानी विषय mobilising global capital for innovation in India इसका थीम है, तो ये भी नोट करिएगा। अब चलिए गोवा का मैप देखते हैं। ये रहा मैप। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का उनतीसवां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से छब्बीसवां सबसे बड़ा राज्य है। दो राज्यों से इसकी सीमा टच करती है, महाराष्ट्र तथा कर्नाटक। अब बात करें लिटरेसी रेट की, तो वो है अठासी दशमलव सात जीरो प्रतिशत यहाँ की लिटरेसी रेट यानी साक्षरता दर है। सेक्स रेशियो कितना है? नौ सौ तिहत्तर है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, यानी एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तिहत्तर महिलाएं। गोवा का गठन कब हुआ था? तीस मई उन्नीस सौ सतासी को। कैपिटल है पणजी। प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री हैं मनोहर पर्रिकर, राज्यपाल हैं मृदुला सिन्हा। लोकसभा सीट की संख्या दो, राज्यसभा सीट की संख्या एक, विधानसभा सीट की संख्या चालीस, जिलों की संख्या दो है मात्र। मुख्य न्यायाधीश हैं नरेश हरिश्चंद्र पाटिल, जो कि मुंबई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, ये ध्यान में रखिएगा। मुंबई उच्च न्यायालय जो है उसके अंतर्गत एक अन्य राज्य आता है, ये तो महाराष्ट्र में है ऑलरेडी मुंबई में, लेकिन एक अन्य राज्य आता है गोवा, और दो केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, दमन एंड दीव और दादरा नगर हवेली। लोक नृत्य है देखनी, ढालो, फुगदी, मंडो तथा लैंप डांस। नेशनल पार्क है भगवान महावीर नेशनल पार्क, जिसे मोल्लेम नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तथा Chorao wildlife sanctuary. Chorao wildlife sanctuary को doctor Salim Ali wildlife sanctuary के नाम से भी जाना जाता है। Doctor Salim Ali national park कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। वो नेशनल पार्क है और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट के रिपोर्ट के अनुसार 2017 के आधार पर भारत कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में किस स्थान पर है? भारत पूरे विश्व में चौथे स्थान पर है कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन के मामले में। पूरे विश्व में भारत अकेले सात परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है। भारत तो चौथे स्थान पर है, बाकी तीन पहले कौन है? पहले स्थान पे चीन है। पूरे विश्व में अकेले चीन सत्ताईस परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है। दूसरे स्थान पर है अमेरिका। अमेरिका पूरे विश्व में अकेले पंद्रह परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है। तीसरे स्थान पर है यूरोपीय संघ। यूरोपीय संघ अकेले पूरे विश्व में दस परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का एक सत्र अदालत ई भुगतान प्रणाली शुरू करने वाला देश का पहला अदालत बन गया है? महाराष्ट्र का एक अदालत है, पुणे जिला का सत्र अदालत, उसी ने पहला भारत का ई भुगतान प्रणाली शुरू किया है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? भ्रष्टाचार को कम करना तथा पैसों की लेन देन में पारदर्शिता लाना। इस तरह से विभिन्न मामलों के वकील और अन्य वादी ऑनलाइन भुगतान करने में सक्षम होंगे। पुणे जिला जो है, तो पुणे जिला का सत्र अदालत जो है उसी ने ई ई भुगतान प्रणाली शुरू किया है। महाराष्ट्र आंसर है इसका। चलिए महाराष्ट्र का मैप देखते हैं। ये रहा इसका मैप। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। छः राज्य और एक यूनियन टेरिटरी से इसका बॉर्डर टच करता है। छः राज्यों में कौन? गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश तथा गुजरात। एक यूनियन टेरिटरी है उसकी सीमा इसकी सीमा से टच करती है, वो है दादरा नगर हवेली। अब बात करें महाराष्ट्र की लिटरेसी रेट कितनी है, वो है बेरासी दशमलव तीन चार प्रतिशत। सेक्स रेशियो यानी लिंगानुपात कितना है? नौ सौ उनतीस, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ उनतीस महिलाएं। अब बात करें गठन कब हुआ था महाराष्ट्र का? एक मई 1960 को। यहाँ के सीएम है देवेंद्र फडणवीस, गवर्नर है सी विद्यासागर राव, कैपिटल है मुंबई। लोकसभा सीट की संख्या 48, राज्यसभा सीट की संख्या 19, विधानसभा सीट की संख्या 288। विधान परिषद भी है जिसकी सीट की संख्या 78 है। जिलों की संख्या 36 है महाराष्ट्र में। मुख्य न्यायाधीश हैं नरेश हरिश्चंद्र पाटिल, मुंबई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। लोक नृत्य है महाराष्ट्र का लावणी। नेशनल पार्क है Chandoli national park, Navegaon national park तथा Sanjay Gandhi national park. Dam की बात करें तो कोयना डैम कोयना नदी पर तथा उज्जैनी डैम भीम नदी पर है। अगला क्वेश्चन है, 5 दिसंबर को किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना शुरू किया है? दिल्ली की सरकार ने इसे शुरू किया है। Option D right answer. इस योजना के तहत 60 वर्ष से अधिक उम्र के जो भी व्यक्ति हैं वे अपने पति पत्नी के साथ मुफ्त में तीर्थ यात्रा के लिए जा सकते हैं या उसके पात्र होंगे। इसके लिए दिल्ली सरकार ने रेलवे के साथ समझौता किया है ताकि उन्हें मुफ्त में सफ़र कराया जा सके। तो 60 वर्ष से अधिक उम्र के आयु के व्यक्तियों के लिए यह योजना है। दिल्ली आंसर है इसका। चलिए दिल्ली के बारे में जानते हैं। मैप देख लीजिए, ये रहा दिल्ली। क्षेत्रफल की दृष्टि से केंद्र शासित प्रदेश और राज्य मिलाकर इसका स्थान इकतीसवें स्थान पर है, थर्टी फर्स्ट स्थान पर है। ठीक है, दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। और जनसंख्या की बात करें केंद्र शासित प्रदेशों में तो पहले स्थान पर है। 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं तो जनसंख्या की दृष्टि से दिल्ली का स्थान पहला स्थान आता है। बात करें अगर दिल्ली की लिटरेसी रेट कितनी है तो वो है छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत। सेक्स रेशियो कितना है? आठ सौ अड़सठ सेक्स रेशियो यानी लिंगानुपात है। प्रेजेंट टाइम में यहाँ के सीएम है अरविंद केजरीवाल, गवर्नर है अनिल बैजल, मुख्य न्यायाधीश हैं राजेंद्र मेनन। लोकसभा सीट की संख्या 7, राज्यसभा सीट की संख्या 3, विधानसभा सीट की संख्या 70 और जिलों की संख्या 11 है। अगला क्वेश्चन है, 5 दिसंबर 2018 को प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? एस रामकृष्णन को सम्मानित किया गया है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। एस रामकृष्णन जो हैं ये तमिल लेखक हैं, तो इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है। किसके लिए? इन्होंने एक उपन्यास लिखा है जिसका नाम है संचारम। तो संचारम के लिए इन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इस पुस्तक का नाम आप ध्यान में रखिएगा। इन्हें 2010 में टैगोर साहित्य पुरस्कार भी दिया गया था। इनका एक उपन्यास था यमम, इसके लिए। एस रामकृष्णन जो है तमिलनाडु के हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने स्मार्ट नामक पहल शुरू की है? महाराष्ट्र की सरकार ने। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। स्मार्ट का फुल फॉर्म क्या है लिख दिया हूं नीचे, देख लीजिए। State of Maharashtra agri business and rural transformation. इस स्मार्ट का उद्देश्य क्या है? कृषि मूल्य श्रृंखलाओं में सुधार करना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसके तहत राज्य भर के लगभग 1000 किसानों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। और यह पहल जो है वर्ल्ड बैंक के सहयोग से शुरू किया गया है, जिसमें इस पहल में कुल लागत आ रहा है 300 मिलियन डॉलर का, लेकिन इसमें वर्ल्ड बैंक अकेले 210 मिलियन डॉलर का सहयोग दे रहा है। तो यह था हमारा आज का करंट अफेयर। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। विडियो पसंद आए तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। अब चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, 5 दिसंबर से कहां पर भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2018 का आयोजन शुरू हुआ है? नई दिल्ली आंसर था, सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, गहिरमाथा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, ओडिशा में स्थित है। ऑप्शन सी राइट आंसर था। अब चलिए आज का क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, आईपीएल टीम दिल्ली डेयरडेविल्स का नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसके मालिक कौन है वो भी कमेंट जरूर करिएगा। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दोनों का आंसर कमेंट कर दीजिए, कल के विडियो में इसका आंसर बता दूंगा। डेली, वीकली और मंथली करंट अफेयर देखने के लिए जो लोग नए हैं हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। आप डेली पीडीएफ हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं।